हालो फ्रेंट्स स्वागत आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चेनल आइटी फाउंडेशन क्लासस में तो गाईश जैसे कि आप सभी को पताएं आईटे से समंदित सभी गौवर्मेंट जोब अपडेट्स इस यूट्यूब चेनल के माद्यम से मैं आप सभी तक पहुँचाता रहता हूं तो गाईश जिदे आप लोग फर्स टाइम हमारे इस यूट्यूब चेनल पे हैं तो इससे सब्स्राइब करें साथ इसाथ बैल आइकन को प्रेस करें ताकि आईटे से समंदित सभी जोब अपडेट्स रेगुलर आप सभी तक पहुँचती रहें तो गाईश स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो यहाँ पे देखें इंडिया गवर्मेंट मिंट रिक्रिव्मेंट मुंबई में जो है यहाँ पे आईटे कैंडिडेट्स के लिए जॉब्स आपन हुई है तो मैं चाहूंगा कि जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं लोगों की एप्लिकेशन आवेदन फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे गाईज और 15 जुलाई 2023 जो है वो इसकी लास्ट टेट है ठीक है और पैमेंट जो है वो आपका पंदरा जुलाई से यह 15 जून से 15 जुलाई तक जो है आपका पैमेंट भी डिपोजिट होगा ठीक है तो यह आप लोगों की इंपोर्टेंट डेट से जिनको इस पिसले आपको अपने माइंड में रखना है इस डेट चो लास्ट टेट है उससे पहले पहले जो है इस वेकेंसी के लिए अप्लाई कर देना है ठीक है अब आगे देखे गाईस कौन-कौन अप्लाई कर सक के लिए यहां पर जो है सुनहरा उसरे गोल्डन चांस है और सेलेरी देखे गाईस गोवर्मेंट जोब है तो अब्वेसली सेलेरी बहुती जबर्दस रहने वाली तो सेलेरी यहां पर 18,000 से लगबख 60,000 रुपे तक सेलेरी आप लोगों की रहेगी इसके अलवा अदर अल अच्छे ठीक है इसके लाव BC की च्छे है EWS की जो है दो है अंडर यह अन्रिजर्व्ट जो है उस कैटेगरी के लिए जो है 11 पोस्ट यहां पर अवेलेबल है बस ट्रेड फिटर होना चाहिए वो यहां पर अप्लाई कर सकते हैं और एस क्राइटेरिया जो है वो 15 जुलाई 2023 तक 25 एर्स ठीक है 25 एर्स आप लोगों का एस लिमिट यहां पर रखा गया है इसके बाद में गाईस जो सेकेंड पोस्ट है वो भी जूनियर टेक्निस ही नह से 67,390 रुपर यहां पर सेलेड रहने वाली है टोटल पोस्ट यहां पर चार है और फुल टाइम जो है आई टी सर्टिफिकेट होना चाहिए टर्नर ट्रेड में ठीक है एस लिमिट यहां पर भी 25 रखा गया है तो गाईस इस तरीके से जो है फीटर ट्रेड और ट्रेड व कॉमबाई में ठीक है तो जो भी इंटरेस्टेट केंडिडेट से लिजिबल केंडिडेट से वहां पर जरूरा वेदन करें तो गाईस आई होफ कि आज का वीडियो आप सभी के लिए काफी हेल्फुल रहा होगा आज किस वीडियो में इतना ही मिलेंगे आप से नेक्स अपनिवाट